Everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं पंद्रह सौ उनचालीस फार्मासिस्ट की गवर्नमेंट जॉब पे एप्लीकेशन फॉर्म अभी हाल ही में चल रहे हैं, जिसकी Last date 21/7/2023 यानी कि आज से 5 दिन बाद खत्म होने वाली है। क्या कुछ नोटिफिकेशन है इसी के बारे में ब्रीफली बात करेंगे एक लास्ट नोटिफिकेशन अपडेट के साथ। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि 1500 समथिंग पोस्टों पे फार्मासिस्ट की Bihar में तकनीकी सेवा में ये वैकेंसी आई थी, जिस वैकेंसी को काफी कुछ इधर उधर होना पड़ा। मतलब कि जनवरी में आई, फिर वापस से रुक गई, फिर मार्च में आई, फिर वापस से रुक गई, और फाइनली अब जो जाके इसका नोटिफिकेशन जो है अभी रनिंग में है, चालू है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपको जाना है। पहला ही एडवर्टीजमेंट आपको फार्मासिस्ट का दिख रहा है, जिसकी Last date 21/7/2023 रहने वाली है। सर कौन-कौन एलिजिबल है और क्या कुछ इस वैकेंसी के बारे में था, इसको मैं ब्रीफली कवर करूंगा कि देखिए भैया हुआ क्या था, जब ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन आया उसमें only for D pharma candidate को एलिजिबल बताया गया, बी फार्म को एलिजिबल नहीं बताया गया। फिर होना क्या था, भर्ती कोर्ट में गई और फाइनली उच्च न्यायालय द्वारा ये फाइनली डिसीजन हुआ कि भैया डी फार्मा, बी फार्मा और एम फार्मा सभी कैंडिडेट जो है यहाँ पे एलिजिबल है। एप्लीकेशन फॉर्म को पुनः खोला गया और 6 तारीख से लेकर 21 तारीख तक ये एप्लीकेशन फॉर्म यानी कि अभी आज के दिन में ये चालू है। उसके बाद Bihar में रजिस्ट्रेशन का भी काफी कुछ प्रॉब्लम था, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं वो भी लिखा हुआ है कि जो भी अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ करने के वेबसाइट पर प्रदर्शित विज्ञप्ति ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु आवश्यक, अ, निर्देशक भली भांति अध्ययन करें। और वैसे अभ्यर्थी जो अब Bihar फार्मेसी काउंसिलिंग से रजिस्टर्ड नहीं है उनको काउंसलिंग से रजिस्टर होने के पहले दिए गए ऑनलाइन आवेदन का अपलोड साथ में करना पड़ेगा। मतलब जिसका रजिस्ट्रेशन नहीं है आपको जो आपके पास डॉक्यूमेंट है उसका ऑनलाइन अपलोड भी साथ में करना पड़ेगा। फिर फाइनली जब मेरिट बनेगी उस हिसाब से आपको जो है यहाँ पे ओरिजिनल आपका रजिस्ट्रेशन भी जमा करवाना पड़ेगा। ठीक है जी, तो ये कुछ लास्ट नोटिफिकेशन अपडेट था। संख्या बहुत ज्यादा है, बहुत ही बड़ी भर्ती है और फाइनली बहुत ही लंबे समय के बाद इसका, अ, जो कंक्लूजन निकला है बहुत अच्छे, अ, कंक्लूजन निकला है, क्योंकि बी फार्म डी फार्म, क्योंकि हम सभी जानते हैं देखिए फार्मासिस्ट की मिनिमम क्वालिफिकेशन डिप्लोमा है, तो बी फार्म भी वहां पे एलिजिबल होते ही होते हैं। सर कौन-कौन से के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, तो जी हाँ देखिए यहाँ पे जो है ये स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसी है। Bihar फार्मेसी काउंसिलिंग से जो रजिस्टर्ड होने हैं या फिर हो, हो गए हैं वही कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, B pharma D pharma fresher candidate यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एज सच कुछ एक्सपीरियंस मांगा नहीं है। अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे ऑनलाइन पे जाके आप अप्लाई now पे जैसे ही क्लिक करेंगे सामने ही सामने आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ये वाला है ना, जैसे ही क्लिक करेंगे ये नोटिफिकेशन जो है वो आपके सामने खुला हुआ नजर आएगा। एक्सेप्ट करना है आपको और आगे बढ़ जाना है। ठीक है जी, तो जो भी स्टूडेंट, Bihar से बिलोंग करते हैं, बड़ी वैकेंसी के साथ, क्योंकि ऐसी वैकेंसियां वापस आएंगी नहीं और लास्ट अवसर में सब कुछ क्लियर हो चुका है, सारे डाउट, तो आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। और ऐसे ही फार्मा रिगार्डिंग न्यूज़ अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि देखिए Bihar में अभी पटना में भी हाल ही में एम्स में भी वैकेंसी आके गई है और ये भी वैकेंसी आई है, तो बम्पर वैकेंसी साल 2023 में रही। और भी काफ़ी सारे एम्स में अभी रनिंग जो है चल रही है, एम्स रायपुर में, एम्स जोधपुर और भुवनेश्वर का नोटिफिकेशन अभी आना है, जैसे ही आएगा आपको अपडेट मिल जाएगी। और ऐसे ही फार्मा रिगार्डिंग नोटिफिकेशन अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Keep watching, stay tuned.